सो, घर में हुई टेस्ट सीरीज में इस बुरी हार से बहुत सारे सवाल उठने लगे हैं और सवाल बहुत सारे इसलिए भी उठ रहे हैं क्योंकि आपने अपने ही घर में क्लीन स्वीप कराया है। अब बहुत सारे you know लोग इसमें जिम्मेदार हैं या होंगे, ये कैसे पता चलेगा? इस बात के लिए भी BCCI जो है थोड़ी सी संजीदा नजर आ रही है। और चूंकि इस हार से सवाल खड़े हुए हैं आपके वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के पार्टिसिपेशन में, जहां कुछ वक्त पहले तक भारतीय टीम नंबर वन थी, ऑलमोस्ट सेफ जोन में थी, ऐसा कोई सोच नहीं रहा था कि वो नौबत आ जाएगी कि आपको दूसरी टीमों के ऊपर निर्भर होना पड़े। अब साउथ अफ्रीका पाकिस्तान भी सिनेरियो में आ गया है कि भाई इनके मैचेस का रिजल्ट क्या होगा, और प्लस इंडिया के लिए Border Gavaskar Trophy एक ऐसी सीरीज, एक ऐसा टूर्नामेंट होने वाला है जो आपकी किस्मत लिखेगा और किस्मत खराब भी कर सकता है। यानी कि अगर आप Border Gavaskar Trophy में अच्छा परफॉर्म करते हैं, हो सकता है कि वहां का फायदा, वो जो रिजल्ट है उसका फायदा आपको डब्ल्यूटीसी के लिए मिले, और अगर खुदा न खास्ता आपकी परफॉर्मेंस ऐसी ही रही जैसे कि अभी घर में हमें देखने को मिली अगेंस्ट New Zealand, तो सीधा नुकसान होगा डब्ल्यूटीसी को लेकर, यानी कि आपके डब्ल्यूटीसी खेलने को लेकर बड़ा संशय, बड़ा जो है संदेह वो खड़ा हो जाएगा। अब इस हार के बाद BCCI भी you know संजीदा हुई है और BCCI का ये कहना है कि भाई कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिनको हम रिव्यू करेंगे, चाहे वो गौतम गंभीर का decision makings हो, चाहे वो पिचेस को लेकर कॉल लेना हो, चाहे वो players को वर्कलोड मैनेजमेंट के तहत आराम देना हो, या फिर सिलेक्शन कमेटी की मीटिंग जिसमें गौतम गंभीर का भी से था। अब हम आपको कुछ ग्राफिक्स दिखा रहे हैं और उस ग्राफिक्स में हम आपको बताएंगे कि ये जो हार हुई है तीन जीरो अगेंस्ट New Zealand, ये कितने सालों के बाद या फिर क्या पहली बार हुई और इसके पीछे क्या-क्या कारण थे। तो इस ग्राफिक के जरिए आप देखिए कि सत्ताईस सालों के बाद, ठीक है, सत्ताईस सालों के बाद इंडिया कोई बायलैटरल ओडीआई सीरीज जो है वो हारी अगेंस्ट श्रीलंका। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो छत्तीस साल के बाद इंडिया एक टेस्ट मैच अगर हम बात करें तो वो हारा अगेंस्ट New Zealand. तीसरा पॉइंट जो हम आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि उन्नीस साल के बाद इंडिया एक टेस्ट मैच चिन्नास्वामी स्टेडियम के अंदर में हारा। फिर बारह साल के बाद और अठारह सीरीज के बाद इंडिया एक होम टेस्ट सीरीज जो है वो हारा। और पहली बार इंडिया जो है अपने घर में New Zealand के अगेंस्ट कोई सीरीज, टेस्ट सीरीज वो हारा। पहली बार इतिहास में पहली बार इंडिया का व्हाइट वॉश हुआ थ्री जीरो अगेंस्ट किसी भी अपोनेंट, वो भी इंडियन सॉइल पर। तो ये जो ग्राफिक है ये आपको बता रहा है कि किस तरीके से भारत का जो प्रदर्शन है अंडर गौतम गंभीर, जो कि अभी हाल फिलहाल में ही कोच बने हैं, उनका ये ताज़ा जो है ये आप कह सकते हैं कि आ, रिपोर्ट कार्ड है फिलहाल के लिए। आगे क्या होगा पता नहीं, आप ऑस्ट्रेलिया जा रहे हैं, वहां पे क्या होगा उसके बारे में अभी तो आप कुछ नहीं कह सकते, लेकिन ये इस वक्त का रिपोर्ट कार्ड है। अच्छा, इसमें दो चीज़ें और भी हैं।
कि कुछ खिलाड़ी ऐसे हैं जिनके ऊपर में अब सवाल खड़े होने लगे हैं और कहा यह भी जा रहा है कि क्या you know यहाँ जो ये टेस्ट मैच की सीरीज हुई, क्या वो उनका आखिरी टेस्ट मैच था, क्या वो अब घर पर आपको दोबारा खेलते हुए नज़र नहीं आएंगे। तो उसमें अगर कोई नाम सबसे ऊपर अगर चलेगा या चल रहा है जिसके ऊपर में बातें हो रही हैं, वो तीन चार नाम हैं जिसमें of course Rohit Sharma, Virat Kohli, you know, और उसके अलावा अगर हम देखें तो रविंद्र जडेजा, और फिर उसके बाद अगर हम देखें तो आपके अश्विन, ये कुछ नाम है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है एज ऑफ now कि कोई डिसीजन ले लिया गया है। जो भी होगा वो ऑस्ट्रेलिया सीरीज के बाद होगा। अगर हम आपको तस्वीरों के जरिए, ग्राफिक्स के जरिए दिखाएं कि रोहित शर्मा का प्रदर्शन जो है टेस्ट मैच में कैसा रहा है, तो इस ग्राफिक पर अगर आप नज़र डालेंगे तो सबसे पहले जो लिखा है इंडिया वर्सेस New Zealand, वो यही वाली सीरीज जो अभी खत्म हुई। तीन मैच उन्होंने खेले और उनका एवरेज जो रहा वो देखिए पंद्रह दशमलव एक सात, पंद्रह दशमलव एक सात के एवरेज से उन्होंने मात्र इक्यानवे रन बनाए हैं, जिसमें एक पचास रन शामिल है। उसके बाद जो उनकी सीरीज है उससे पहले वाली बांग्लादेश वाली सीरीज है जहां पर दो मैच हुए थे, बयालीस रन उन्होंने बनाए और यहां पर भी उनका एवरेज अगर आप देखेंगे तो वो दस दशमलव पाँच शून्य, कोई शतक नहीं, कोई पचास रन नहीं। इंग्लैंड के साथ जो मैच हुआ था टेस्ट सीरीज, पांच मैच वहां पर भी खेले, इन्होंने चार सौ रन बनाए थे। एवरेज इनका उस वक्त अगर हम देखेंगे तो पचास तो नहीं टच कर रहा, लेकिन फिर भी फोर्टी फोर पॉइंट फोर फोर है। यहाँ पर उनके दो सौ आए थे, एक पचास आया था। आप कह सकते हैं कि यहाँ पर रोहित जो है वो ठीक ठाक थे। साउथ अफ्रीका थोड़ा और नीचे जाइए तो वहां पर साउथ अफ्रीका के खिलाफ दो मैच खेले इन्होंने, जहां पर साठ रन बनाए, बीस का एवरेज था। और अगर आप सौ और पचास देखेंगे तो यहाँ पर वो सन्नाटा है, खाली है। वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट आप देखिए दो मैच खेले, दो सौ चालीस रन बनाए, अस्सी का एवरेज था और एक सौ आया था इनका और दो पचास आए थे। अगेन ये जो ऑस्ट्रेलिया वाला है ये पिछले साइकिल का है, यहाँ पर उन्होंने चार मैच खेले और दो सौ बयालीस रन, चालीस का औसत, एक सौ आया था। तो अगर हम ऊपर देखें तो धीरे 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 रोहित शर्मा का जो शर्मा जी का एवरेज है वो कम ही होता गया है और ख़ास तौर से ये वाली सीरीज कहीं ना कहीं रोहित शर्मा एज कैप्टन और Rohit Sharma as a Indian team member बहुत बड़ा चिंता का सबब है, वो भी तब जब आप ऑस्ट्रेलिया की तैयारी कर रहे हैं। दस ग्यारह तारीख को टीम जाएगी और यही फॉर्म अगर कैरी होता है वहां पर, हालांकि ऐसा भी है कि वो पहले टेस्ट मैच में आपको खेलते हुए शायद नजर ना आए, तो भाई चिंता की बात तो होगी, क्योंकि यहाँ तो स्टेक पर आ गया है ना डब्ल्यूटीसी का पार्टिसिपेशन, तो ये एक बड़ी सिरदर्दी है। दूसरा खिलाड़ी जो इंडियन टीम का सबसे बड़ा प्लेयर है और हम एक्सपेक्ट करते हैं विराट कोहली से कि वो आ, आपको आए और मझधार से निकाले, लेकिन अगर इनके भी हम एवरेजेस को देखें या पास्ट परफॉर्मेंसेस को देखें तो वो भी बहुत you know आपको सेटिस्फाई करने वाला नहीं है। इसी सीरीज में अगर आप देख लें तो तीन मैच उन्होंने खेले, तिरानवे रन इन्होंने बनाए हैं, पंद्रह दशमलव पाँच शून्य एवरेज है। और बांग्लादेश उससे पहले दो मैच निन्यानवे रन, तैंतीस का एवरेज। साउथ अफ्रीका उससे पहले दो मैच एक सौ बहत्तर रन, तिरालीस का एवरेज। वेस्ट इंडीज यहां पर दो मैच था, एक सौ सत्तानवे रन बनाए थे यहाँ पे, इनका एवरेज बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है 98.5, 100, 150। अगेन ऑस्ट्रेलिया, ये पिछले जो दौरा था डब्ल्यूटीसी साइकिल के बाहर वाला, चार मैच यहाँ पर थे, दो सौ सत्तानवे रन, उनचास दशमलव पाँच शून्य का एवरेज, एक सौ। तो अगेन इस खिलाड़ी का भी, विराट कोहली का भी अगर आप देखें ये you know stats इस ग्राफिक के जरिए, तो आपको यही नजर आ रहा है कि पिछले बार ऑस्ट्रेलिया जब आई थी वहां से लेकर अभी तक New Zealand की इस सीरीज तक इनका भी एवरेज नीचे गया है। और अगर इसी तरीके से रोहित शर्मा जैसे खिलाड़ी, विराट कोहली जैसे खिलाड़ी का एवरेज डाउन होगा, उनका कॉन्फिडेंस नजर नहीं आएगा टेस्ट क्रिकेट के अंदर में, उनका वो इंटेंट, इंटेंट तो चलिए रहा होगा, of course I am sure intent तो रहा होगा, लेकिन शायद वो कॉन्फिडेंस उसकी कमी नजर आई। प्लस ऐसे बड़े खिलाड़ी अगर आपके नहीं चलते हैं तो रिजल्ट वही होता है जो हमें यहां पर देखने को मिला अगेंस्ट New Zealand. आप एक भी मैच में आपकी बैटिंग जो है वो जवाब देने लायक नहीं थी। जस्टिफिकेशन प्रेस कॉन्फ्रेंस में देना एक अलग बात होती है और ग्राउंड के ऊपर में रन्स बनाना एक अलग बात होती है। सो इन सब सारी चीज़ों को अगर आप ध्यान में रखेंगे तो ऑस्ट्रेलिया की सीरीज तो आपको पहाड़ जैसी नजर आ रही है। अगेन BCCI, BCCI अपने एंड पे वही वाली बात है कि वो देखेगी कि भाई क्या हुआ जब सिलेक्शन कमेटी की मीटिंग में गौतम गंभीर का से दिया गया, यानी कि उनको इतना फ्रीडम दिया गया था कि आप you know team की बेहतरी के लिए अगर आपको कुछ सजेशन देने हैं तो आप दे सकते हैं। ए बी पिचेस को लेकर, अच्छा पिचेस को लेकर भी हमारा आकलन या एनालिसिस अक्सर गलत ही साबित हुआ है। आपको वर्ल्ड कप का वो फाइनल भी याद होगा जहां पर पिच सेलेक्ट की गई थी अपने हिसाब से बनवाने के लिए, बैकफायर हुआ, इंडिया वो मैच हारा, साथ ही साथ वर्ल्ड कप की ट्रॉफी भी चली गई। यहां पर भी रैंक टर्नर देने का you know decision team management का ही था <coughs> माफ कीजिएगा। तो <coughs> यहां पर भी बैकफायर हुआ डिसीजन, उसी you know spinning wicket के ऊपर में New Zealand स्कोर करके गई, लेकिन हमारी जो इनिंग थी वो सरवाइव नहीं कर पाई। नतीजा क्या हुआ, 25 रन से आप वो मैच हार गए। आखिरी के दो विकेट को उनको क्या ही बोलें जब ऊपर से रन नहीं आ रहे हैं। तो वो सारी सब सारी चीज़ों का you know अब होगी स्क्रूटनी और मोस्ट लाइकली ऑस्ट्रेलिया सीरीज के बाद आपको कुछ बड़े बदलाव भी नजर आएंगे।